Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ रुमाना और आज आपसे शेयर करेंगे खिचड़ा की रेसिपी। लेकिन आज खिचड़ा की रेसिपी शेयर करेंगे नए स्टाइल में। जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो को बिना स्किप करते हुए शुरू से आखिर तक देखिएगा और हर बार की तरह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो चलिए जल्द से जल्द वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको मेन इंग्रेडिएंट्स दिखा देते हैं। यहाँ पर मैंने ले लिया है डेढ़ किलो चावल। ये चावल साइज़ में मीडियम रहेगा, उस हिसाब से यहाँ पर मैंने ले लिया है पाँच मीडियम साइज़ के प्याज। आपको पता ही है कि बिरयानी या खिचड़ा में मैं ज़्यादा प्याज डालना पसंद नहीं करती हूँ। यहाँ पर मैंने ले लिया है ढाई सौ ग्राम चना दाल। इसे मैंने 20 मिनट के लिए सोख करके रखा है और 10 से 15 मिनट तक इसे सोख करके रखना है। कुल मिला के हुए 30 से 35 मिनट। और यहाँ पर मैंने ले लिया है हरे मटर 250 ग्राम। तो चना दाल और हरे मटर मिला के होते हैं 500 ग्राम, जो कि डेढ़ किलो चावल के लिए बिल्कुल सफिशेंट है। और यहाँ पर मैंने छोटे साइज़ और मीडियम साइज़ के आलू को मिलाकर ले लिया है 12 से 14 पीस। बड़े आलू मतलब मीडियम साइज़ के आलू को मैंने बीच में से काट लिया है, छोटे आलू को वन पीस में ही रहने दिया है। तो दोस्तों यहाँ चना दाल को हम और 10 से 15 मिनट सोक करने के बाद इसे हम 70 टू 80 परसेंट तक बॉईल कर लेंगे। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। हर बार की तरह यहाँ पर ले लिया है एक हांडी और यहाँ पर डाल देंगे 300 ग्राम रिफाइंड ऑयल। अच्छे से गर्म कर लेंगे और पहला स्टेप हमारा ये रहेगा, हरे मटर जो है उसे फ्राई करना है लो फ्लेम पर कुछ ही मिनट के लिए, बस दो से तीन मिनट तक इसे हम फ्राई करेंगे। अभी इसमें थोड़ा सॉल्ट ऐड कर देंगे ताकि ये टेस्ट लेस ना लगे और दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम में इसे फ्राई करेंगे जब तक ना इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए और साइज़ में थोड़ा सा एनहेंस हो जाए, तब तक इसे स्टर करते रहेंगे। दोस्तों ये फर्स्ट स्टेप है आज जो नए स्टाइल का खिचड़ा बना रहा है उसका। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है इसका कलर भी चेंज हो गया है, साइज़ में भी थोड़ा बढ़ गया है। अब इसे हम तेल से सेपरेट कर लेंगे। ये बहुत ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लेता है। इसे सेपरेट करने के बाद 100 ग्राम तेल और डाल देंगे। बारीक प्याज काट के यहाँ पर डाल दिया है, इसे फ्राई कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर प्याज जो है फ्राई हो गया है। थोड़ा सा जो है पानी इसमें डाल देंगे, लेकिन थोड़ा सा ही डालना है, नहीं तो यहाँ झट से प्याज जो है जल जाती है। फ्लेम को अभी लो करके अच्छे से पानी के साथ प्याज को हम मिक्स कर देंगे। अब इसमें डाल देंगे आलू। आलू डालने के वक्त ध्यान में रखिएगा कि फ्लेम को हमें लो ही रखना है। तो सारे आलू जो है इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पर डाल देते हैं दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर भी आएगा और टेस्ट भी आएगा। एक टेबलस्पून डाल देंगे बिरयानी का मसाला। नमक डाल देंगे इसमें स्वाद अनुसार।
अब फ्लेम को लो टू मीडियम करके अच्छे से हम सारे मसालों के साथ आलू को भूनेंगे ताकि बहुत अच्छा से कलर आ जाए। दोस्तों, आज जो मैं अलग स्टाइल में खिचड़ा बना रही, I hope आप सबको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अब यहाँ पर डाल देंगे पानी। हर बार की तरह मैं यहाँ यूज़ कर रही अदरक लहसुन पेस्ट का पानी। यहाँ पर मैंने सवा लीटर पानी ले लिया है और उसमें पाँच बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से मिक्स करने के बाद उसे छन्नी से छान के यहाँ पर डाल रही, ताकि उसमें से जो छिलका रहता है वो भी ना ऐड हो और जो अदरक लहसुन का फ्लेवर है वो भी इसमें आ जाए। अब अच्छे से मिक्स करने के बाद फ्लेम को हाई कर देंगे। पहले यहाँ पर बॉयल देंगे, उसके बाद फ्लेम को मीडियम करके सेवेंटी टू एटी परसेंट तक गला लेंगे इसे मीडियम फ्लेम में। दोस्तों, अभी यहाँ जो खिचड़ा का आलू है वो गला है कि नहीं हम चेक कर लेंगे। आलू में जो कलर है बहुत अच्छा सा कलर आया है। अब आलू बीच में से गल जाए वही बहुत है। ये आप देख सकते हैं कि आलू बीच में से बहुत अच्छे से गल गया है। अब जो ये आलू का हांडी है इसे हम फ्लेम से सेपरेट कर लेंगे और यहाँ पर चढ़ा देंगे चावल का पानी। यहाँ पर डाल देंगे खड़े मसाले। यहाँ पर ले लिया है लौंग, इलायची और दालचीनी और वेट करेंगे इसे अच्छे से बॉयल होने का। तो यहाँ पर जो है हमारा आलू है और यखनी है, इसे अभी रेडी करना है। मैंने वीडियो के पहले ही जिक्र किया था कि चने दाल को 30 से 35 मिनट तक सोक करके उसके बाद इसे बॉयल करना है 70 टू 80 परसेंट तक, जो बॉयल हो गया है। अब यहाँ पर 80 परसेंट तक चना दाल यखनी में डाल देंगे और बाकी के जो 20 परसेंट है उसे मिलाएंगे चावल के साथ। अब आलू यखनी के साथ चने दाल को बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर डाल देंगे पाँच से छः बड़े चम्मच बिरयानी का मसाला। यहाँ पर ले लिया है बड़े से चाय कप में एक कप दूध, करीबन ये 250 टू 300 एम एल दूध होगा। और इसमें डाल दिया है फोर टू फाइव ड्रॉप्स मीठा अतर का। अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे यखनी में। आप देख सकते हैं यखनी का जो कलर है कितना खूबसूरत आया है। अब इसी कप में हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच केवड़ा। अब इसमें डाल देंगे एक पूरे नींबू का जूस। यखनी में डलने वाली हर चीज़ मैंने डाल दिया है। अब सारे चीज़ों को हम अच्छे से यखनी, आलू और चना दाल के साथ मिक्स कर देंगे ताकि कोई लम्स ना बाकी रह जाए। अब यहाँ पर ऊपर से हम डाल देंगे ये हरे मटर। सारे मटर यहाँ पर नहीं डालना है। यहाँ पर कम से कम 90 परसेंट तक मटर यहाँ पर डाल देंगे, लेकिन 10 परसेंट हम डालेंगे चावल के ऊपर गार्निशिंग के लिए। अब यहाँ पर कम से कम तीन से चार बड़े चम्मच दही को हम मिक्स कर देंगे ऊपर, अच्छे से स्प्रिंकल कर देंगे।
दोस्तों I hope ये रेसिपी आप सबको बहुत बहुत पसंद आएगी। बस एक बार ट्राई करें ये खिचड़ा, I assure you आप निराश नहीं होंगे। ये बिल्कुल एक नए स्टाइल में बनाया है। यखनी यहाँ पर बिल्कुल रेडी है। अब चावल को हम अच्छे से गला लेंगे। पानी बहुत अच्छे से बॉयल हो गया था तो मैंने फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर दिया है। पहले इसमें मिक्स कर देते हैं नमक स्वाद अनुसार। फ्लेम को कर देंगे हाई और अभी इस स्टेज में हम चावल को मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर नींबू का जो छिलका है उसे भी डाल दिया है। बहुत ही केयरफुली सोक किए हुए चावल को यहाँ डाल देंगे। दोस्तों, मैं मेंशन करना भूल गई थी कि चावल को पकाने से पहले बहुत अच्छे से तीन से चार बार धोने के बाद इसे 30 मिनट के लिए मैंने सोक करके रख दिया था। अब देख सकते हैं ये साइज़ में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो अब केयरफुली पानी में हम डाल देंगे चावल को और इसे 70 परसेंट तक गला लेंगे। बाकी के 30 परसेंट ये स्टीम में कुक होगा। दोस्तों, चावल जो है 70 परसेंट तक कुक हो गया है और ये देखिए ये साइज़ में भी इन्हेंस हो गया है। तो इस स्टेज में आके अच्छे से एक बार चम्मच से हम मिला देंगे पानी के साथ चावल को और यहीं पर आके हम मिक्स कर देंगे बाकी के चना दाल, ताकि ये इवनली चावल के साथ जो दाल है मिक्स हो जाए। एक और बार इसे मिक्स कर देंगे। बस खिचड़ा का जो चावल और दाल है बिल्कुल रेडी है। अब इसे गर्म पानी से हम सेपरेट कर देंगे और यखनी में डालना स्टार्ट करेंगे। जितना तुरंत हो उतना ही करेंगे। अब पूरे जो चावल हैं मैंने यखनी के ऊपर डाल दिया है और बाकी के जो हरे मटर है उसे भी अच्छे से इसके ऊपर डाल देंगे। यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच रोज़ वाटर में थोड़ा सा कलर मिक्स कर दिया था, इसे भी इसके ऊपर डाल देते हैं। अब इसे बंद करेंगे और इसे दम करेंगे हाई फ्लेम में तीन से चार मिनट तक और लो टू मीडियम फ्लेम में 10 से 12 मिनट तक। लेकिन दम होने के बाद भी आधे घंटे तक इसका लीड नहीं हटाना है। दोस्तों, मैंने जो टाइमिंग दिया है उसके बावजूद आप थोड़ा केयरफुल रह के इसे दम करिएगा। इसका लीड मैंने कम से कम आधे घंटे बाद हटाया है। अब इसमें डाल देंगे चार बड़े चम्मच मेल्टेड घी। आप देख सकते हैं कि खिचड़ा इतने अच्छी तरह से पका है, हर एक दाना जो है इसका खिलकर पका है और इसका कलर आप देख सकते हैं। दोस्तों, आज का जो वीडियो है यही नए स्टाइल में खिचड़ा की रेसिपी है। I hope आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। मेरे चैनल में खिचड़ा का एक और रेसिपी है, आप उसे भी देख सकते हैं। और ये है बिल्कुल अलग स्टाइल में, ज़रूर ज़रूर बनाएं। आप इसे कोई भी चिकन भुना या गोश्त भुने के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो यही तक। देखते रहिए Rumanaz Tasty World.